हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे NCERT न्यूमेरिकल्स की। प्रीवियस वीडियो में हमने फ्रिक्शन देखा था और, और प्रीवियस वीडियोस में हमने NCERT न्यूमेरिकल सॉल्व करे थे। तो आज उसी को कंटिन्यू करते हुए हम और कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं NCERT के। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं NCERT के नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। क्या है भाई वो question? If action is always equal to the reaction, explain how a horse can pull a cart. अब बच्चों को एक्शन और रिएक्शन Force में एक और कंफ्यूजन, एक और डाउट आता है कि ma'am when we talk about balanced and unbalanced force, अगर इस ब्लॉक पे मैंने 5 न्यूटन Force लगाया है तो ये ब्लॉक मूव करने लगेगा। वहीं अगर मैंने इस पे दूसरी साइड से भी 5 न्यूटन Force लगा दिया है तो फिर ये ब्लॉक रेस्ट पे आ जाना चाहिए। यानी कि यहाँ पे दोनों ही कंडीशंस क्या हो गई, बैलेंस्ड हो गई। हमने बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्सेस के न्यूमेरिकल्स बहुत सारे सॉल्व करे हैं। ये जो पेन है इस पे अगर मैं मेरा लेफ्ट हैंड भी 5 न्यूटन Force लगाए और राइट हैंड भी 5 न्यूटन Force लगाए तो क्या ये पेन मूव करेगा? नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि कंडीशन है बैलेंस्ड। और मैंने आपको पहले भी बताया है कि बैलेंस्ड Force कभी भी ऑब्जेक्ट की स्टेट चेंज नहीं कर सकता। Is that clear? तो हमने क्या सीखा कि बैलेंस Force यहाँ पे लग रहा है, यानी कि एक Force ने दूसरे Force को कैंसिल आउट कर दिया तो कंडीशन हो गई बैलेंस्ड, ब्लॉक हिला ही नहीं। तो हम एक्शन और रिएक्शन Force को क्यों नहीं कैंसिल आउट कर सकते हैं? जैसे कि आ, हम चलते हैं, वॉक करते हैं, ठीक है, वॉक करते टाइम हमारे पैरों ने Force एग्जर्ट किया, कहाँ पे? ग्राउंड पे किया। तो ग्राउंड ने भी बदले में इक्वल मैग्नीट्यूड का Force एग्जर्ट कर दिया हमारे पाँव पे, जिसकी वजह से हम आगे बढ़ गए, है ना। ये हम चीज़ नॉर्मली देखते हैं। इसको हमने क्या बोला था? एक्शन Force. और सेकेंड Force कौन सा था उसके आंसर में उसको हमने बोला reaction force. Is that clear? तो हम इसको कैंसिल आउट क्यों नहीं कर सकते जस्ट लाइक बैलेंस्ड फोर्सेस? उसका रीज़न ये है कि जो बैलेंस्ड Force है ना, ये केवल एक ही ऑब्जेक्ट पे एक्ट कर रहे हैं। हम फोर्सेस को कैंसिल आउट तभी कर सकते हैं जब सेम ऑब्जेक्ट पे लगे। जो एक्शन और रिएक्शन Force है वो अलग अलग ऑब्जेक्ट पे लगते हैं। मैं जब चला, मैंने जब चली तो मेरा, मेरे फीट ने, मेरे पैर ने Force किस पे एग्जर्ट किया था? ग्राउंड पे एग्जर्ट किया था। तो ग्राउंड क्या हो गया? एक ऑब्जेक्ट हो गया। बदले में ग्राउंड ने मेरे पैरों पर भी एक एग्जर्ट किया Force, ठीक है, किस पे किया था? मेरे पैर पे। तो मेरे पैर क्या हो गए? ऑब्जेक्ट टू। तो दो अलग अलग फोर्सेस पे जब एक्शन और रिएक्शन Force लगते हैं तो उन्हें हम कैंसिल आउट नहीं कर सकते। अब अगर आपको ये बात समझ में आ गई हो तो ये क्वेश्चन अब आपके लिए हो जाना चाहिए लड्डू। क्या पूछा गया है कि भाई एक हॉर्स है, और वो अगर एक्शन और रिएक्शन Force जो है इक्वल होता है मैग्नीट्यूड में, डायरेक्शन में भी अपोजिट होते हैं, तो फिर एक हॉर्स पुल क्यों नहीं कर स-, अ, क्यों क-, कैसे कर पाता है कार्ट? तो उसका रीज़न यही है कि जब हॉर्स मूव करता है तो हॉर्स, अ, अपने पैरों से जो Force है वो ग्राउंड पे एग्जर्ट करता है इस डायरेक्शन में, तो बदले में क्या होता है, ग्राउंड भी उसके पैरों पे एक Force एग्जर्ट करेगा इक्वल मैग्नीट्यूड का ऑपोजिट डायरेक्शन में इस तरह से, जिसके कारण क्या होता है, हॉर्स आगे बढ़ जाता है, आगे बढ़ जाता है और उसके पीछे जो कार्ट, जो घोड़ा गाड़ी जिसे हम कहते हैं, जो गाड़ी अटैच होती है, जुड़ी होती है, वो भी उसके साथ आगे बढ़ जाती है। तो I hope आपको ये डाउट अब क्लियर हो गया हो कि क्यों बैलेंस फोर्सेस, अ, कंडीशंस बैलेंस हो जाती हैं, है ना। क्यों? क्योंकि एक Force दूसरे Force को कैंसिल आउट कर देता है, एंड द रीज़न is कि दोनों फोर्सेस एक ही ऑब्जेक्ट पे लगते हैं। और जब हम बात करते हैं एक्शन और रिएक्शन Force की, तो दोनों फोर्सेस जो होते हैं वो अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स पे लगते हैं, जिसके कारण हम उनको कैंसिल आउट नहीं कर सकते। ऑपोजिट इक्वल मैग्नीट्यूड और ऑपोजिट डायरेक्शन होने के बावजूद हम उसे कैंसिल आउट नहीं कर सकते हैं। जैसे हमने गन और बुलेट वाला एग्जाम्पल देखा था कि जो गन है, हमने law of conservation of momentum पढ़ा था, उसमें भी हमने देखा था कि एक बॉल आकर के दूसरी बॉल को आकर के टक्कर मार रही थी, कोलिजन हो रहा था। तो उस टाइम पे हमने क्या बोला था कि जो Force अप्लाई किया है, जब एक ऑब्जेक्ट दूसरी बॉडी से जाकर के एक्ट करता है तो वो एक Force एग्जर्ट करेगा। तो बॉल ए ने बॉल बी पे जो Force एग्जर्ट किया था कोलिजन के टाइम पे, उतने ही मैग्नीट्यूड का सेम अमाउंट का Force बॉल बी ने भी बॉल ए पे एग्जर्ट करा था ऑपोजिट डायरेक्शन में। इसी को फिर फॉलो करते हुए मास, Force का हमने फॉर्मूला रख दिया था मास इंटू एक्सेलरेशन, और पूरा law of conservation of momentum हमने डिराइव किया था। किया था कि नहीं किया था? तो अब आपको समझ में आ गया होगा एक्शन और रिएक्शन को हम कैंसिल आउट नहीं कर सकते हैं। इतना क्लियर है? तो चलो आगे बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Explain why it is it difficult for a fireman to hold a hose which ejects large amounts of water at a very high velocity. Fireman है, फायरमैन का काम क्या होता है, जिस भी बिल्डिंग में जहाँ भी आग लगी है तो वहाँ वो अपनी गाड़ी से पहुँचते हैं और एक मोटा सा उनके पास इतना मोटा, काफ़ी मोटा सा एक पाइप होता है जिसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं हौज। ठीक है, तो इस हौज के थ्रू बहुत सारा यहाँ से पानी निकालते हैं हाई वेलोसिटी के साथ, जिसकी वजह से जहाँ भी फायर है उसको वो क्या कर देते हैं, बुझा देते हैं। अब सवाल ये है कि फायरमैन को इस पाइप को पकड़ते टाइम पे खूब ज़ोर से क्यों पकड़ना पड़ता है, धीमे से क्यों नहीं पकड़ सकते? जैसे हम नॉर्मल पौधों में पानी डालते हैं, वाटरिंग करते हैं अपने नॉर्मल वाटर पाइप से, उसको हम एक हाथ से भी आसानी से पकड़ सकते हैं। लेकिन जब फायरमैन इस वाटर पाइप को पकड़ता है, एक तो इनके पाइप का साइज़ बहुत बड़ा होता है, तो इसको पकड़ने के लिए उनको इतनी डिफ़िकल्टी क्यों होती है? डिफ़िकल्टी इसलिए होती है क्योंकि यहाँ पे भी Newton's third law of motion लग रहा है, एक्शन और रिएक्शन वाला सिस्टम यहाँ भी है। क्यों? क्योंकि जब इस पाइप से वाटर बाहर की तरफ निकलता है ना, तो बहुत ही, मतलब हम बोल सकते हैं कि जो पाइप है वो इस वाटर के ऊपर बहुत ज़्यादा Force लगाता है। इस Force के कारण जो वाटर है वो हाई वेलोसिटी के साथ जो है बाहर निकल जाता है। तो अगर पाइप ने वाटर के ऊपर Force लगा दिया, यानी कि उसने क्या कर दिया, एक्शन कर दिया, तो क्या पानी चुप बैठेगा, क्या वाटर चुप बैठेगा? बिल्कुल भी नहीं। According to Newton's third law of motion पानी भी क्या करेगा, पाइप के ऊपर एक Force लगाएगा, इक्वल अमाउंट का, एक्शन के बराबर, लेकिन डायरेक्शन हो जाएगी ऑपोजिट। उसे हम क्या कहेंगे बच्चों, उसे हम कहेंगे रिएक्शन। तो क्या होगा, जिस Force के साथ, जिस एक्शन Force के साथ पाइप ने वाटर पे Force लगाया था, जिसके कारण वो हाई वेलोसिटी के साथ बाहर निकल गया, उसी मैग्नीट्यूड का Force वाटर ने लगा दिया पाइप के ऊपर, जिसको हमने बोला रिएक्शन Force, जिसके कारण पाइप क्या होता है, पाइप भी जो है ना मूव करने लगता है। भाई Force लगा है, रिएक्शन Force लगा है, तो मोशन तो होगा, एक्सेलरेशन तो आएगा। जैसे कि हमने बोला है Force का फॉर्मूला क्या होता है, according to Newton second law of motion, mass into acceleration. अगर किसी ऑब्जेक्ट का मास है एम, उस पर Force लगा है एफ, तो वो एक्सेलरेट तो करेगा ही, है ना। जैसे हम गन की बात कर रहे थे, अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन में रिकॉइल वेलोसिटी ऑफ गन भी फाइंड आउट करेंगे। तो गन के एग्जाम्पल में हमने देखा था कि गन ने बुलेट को फायर किया, एक Force एक्सर्ट किया गन ने बुलेट के ऊपर, जिसके कारण हाई वेलोसिटी के साथ गन निकल गई बाहर, लेकिन बदले में जो सॉरी बुलेट बाहर निकल गई, बुलेट ने क्या किया, बुलेट ने भी इक्वल मैग्नीट्यूड का Force लगाया कहाँ, गन के ऊपर, ठीक है, जिसके कारण हमारी गन जो है जब हम उससे शूट करते हैं तो वो पीछे की तरफ जाती है। लेकिन गन का मास क्योंकि बुलेट से ज़्यादा होता है इसलिए वो ज़्यादा एक्सेलरेट नहीं कर पाती, ठीक है। इतना समझ में आया आपको? तो यहाँ पे भी सेम सिचुएशन है कि क्यों एक फायरमैन को जो हॉज है, वाटर पाइप है, जो उसको पकड़ने के टाइम पे इतना Force के साथ पकड़ना पड़ता है, डिफिकल्टी क्यों होती है। When a fire hose pipe ejects large amounts of water in the forward direction at a high velocity, then the forward going stream of the water exerts a backward reaction force due to which the hose pipe tends to go backward, पीछे की तरफ वो जाने की कोशिश करता है, and slips from the hands of fireman. This backward movement of the hose pipe makes it difficult for a fireman to hold the hose pipe and the fireman has to hold the hose pipe strongly. बहुत कस के पकड़ना पड़ता है, वरना तो पाइप जो है ना पीछे की तरफ फिका जाएगा। इतना क्लियर है आपको? यहाँ पे भी क्या लग रहा है, यहाँ पे भी हमारा Newton's third law of motion लग रहा है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? From a rifle of mass 4 kg, आ गया राइफल और बुलेट का case. A bullet of mass 50 gram is fired with an initial velocity of 35 meter per second. Calculate the initial Recoil velocity of the rifle. ये हम पहले भी क्वेश्चन सॉल्व कर सक चुके हैं। इसमें क्या होता है, हम हमारी जो गन है और जो बुलेट है, जब उससे बुलेट फायर नहीं करी गई है गन से, तो बुलेट और जो गन है वो दोनों ही कैसे रहते हैं, रेस्ट पे रहते हैं। तो हम बोल सकते हैं भाई कि इनिशियल वेलोसिटी ऑफ गन और इनिशियल वेलोसिटी ऑफ बुलेट दोनों क्या होती हैं, ज़ीरो होती हैं। तो अगर आप इनिशियल मोमेंटम निकालोगे, यहाँ पे हमें law of conservation of momentum निकालना है, that is total initial momentum is equals to total final momentum. Initial momentum आप कैसे निकालोगे, बुलेट और गन का जो मोमेंटम होता है, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या है, P is equals to M into V। इस फॉर्मूले से पहले आप निकालोगे किसका, गन का निकालोगे, फिर आप निकालोगे किसका, बुलेट का, जो कि दोनों की इनिशियल वेलोसिटीज़ कितनी है, ज़ीरो है, यहाँ भी ज़ीरो है, यहाँ भी ज़ीरो है। तो जो टोटल इनिशियल मोमेंटम है दोनों ही गन और बुलेट का क्या आ जाएगा बच्चों, ज़ीरो आ जाएगा। इस चीज़ को तो हम सब देख चुके हैं। अब हम क्या करते हैं, अब हम टोटल फाइनल मोमेंटम निकालते हैं। टोटल फाइनल मोमेंटम क्या, कि जब उस गन से बुलेट शूट करी जा चुकी है तब, तब का हमें मोमेंटम निकालना है। ठीक है, मोमेंटम का फॉर्मूला तो सेम ही रहेगा, ठीक है, लेकिन क्या बदलेगा, वेलोसिटी चेंज हो जाएगी, मास तो वही रहेगा। ठीक है, तो अभी हम निकाल लेते हैं to, total final momentum. Total final momentum को सबसे पहले हम कैसे निकालते हैं, सबसे पहले गन का, बुलेट का मोमेंटम निकाल लेते हैं। चलो, तो बुलेट का मास कितना दिया गया है, 50 ग्राम दिया गया है। मोमेंटम की ऐसा यूनिट क्या होती है, केजी मीटर पर सेकेंड, तो हमको मास को केजी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो 50 ग्राम्स कितने केजी होता है, तो हमने बोल दिया point zero five K G. Point zero five K G into उसकी वेलोसिटी कितनी दी गई है, वेलोसिटी दी गई है इधर 35 मीटर पर सेकेंड। मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर कितना आ जाएगा, 1.75 केजी मीटर पर सेकेंड। ये क्या हुआ, ये निकाला है हमने मोमेंटम किसका, बुलेट का। अब हम बात करते हैं किसकी, राइफल की। राइफल की मोमेंटम हम निकालते हैं, तो मास कितना दिया है राइफल का, मास हमको दिया है 4 के जी, कन्वर्जन की रिक्वायरमेंट नहीं है। और वेलोसिटी ऑफ राइफल, एक्चुअली हमको रिकॉइल वेलोसिटी ही तो निकालनी है, है ना, हमको रिकॉइल वेलोसिटी तो निकालनी थी हमको राइफल की, तो वही हमको यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो चलो हम वेलोसिटी ले लेते हैं राइफल की कितनी, वी, तो ये कितना हो जाएगा 4 के जी इंटू वी, ये कितना हो गया 4 वी के जी मीटर पर सेकेंड। अब हम क्या करते हैं, अब हम initial momentum is equals to final momentum लगा देते हैं, यानी कि law of conservation of mass लगा देते हैं। क्या होता है, initial total initial momentum is equals to total final momentum. Total initial momentum तो हमारा जीरो था क्योंकि दोनों की इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, is equals to final momentum कितना आया, फाइनल आया था अपना कितना 1.75 प्लस ये क्या है टोटल फाइनल मोमेंटम, ये आया था मोमेंटम बुलेट का और गन का कितना आया था 4v।
ठीक है, अब हम क्या करते हैं, फोर वी को ले जाते हैं एल एच एस में, तो ये कितना हो जाएगा माइनस फोर वी, क्योंकि जब हम साइड चेंज करते हैं तो साइन भी चेंज हो जाता है। Minus four v is equals to one point seven five, v is equals to minus one point seven five, divide कर दो इसको चार के साथ, तो कितना आ जाएगा आपका minus four three seven five metre per second. अब आप बोलोगे कि भाई ये जो रिकॉइल वेलोसिटी ऑफ गन आई है इसमें माइनस साइन क्या बता रहा है? माइनस साइन हमें बता रहा है कि जब बुलेट गन से शूट करी जाएगी तो बुलेट जाएगी आगे और जो गन है वो थोड़ी पीछे की तरफ बेंड कर जाएगी, यानी कि वो भी पीछे की तरफ मूव कर जाएगी, लेकिन जो कि उसका मास ज़्यादा है बुलेट से इसलिए ज़्यादा एक्सेलरेशन नहीं होगा, क्योंकि हमें पता है force is equals to mass into acceleration. अगर मैं मास को रिलेट करूँ फोर्स के साथ तो वो हो जाएगा फोर्स अपॉन एक्सेलरेशन, यानी कि अगर मास ज़्यादा है तो ऑब्जेक्ट का मास ज़्यादा है तो उसका एक्सेलरेशन हो जाएगा कम। इतना क्लियर है, नॉर्मल क्वेश्चन है, हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, two objects of masses 100 gram and 200 gram are moving along the same line and the direction with the velocities of 2 meter per second and 1 meter per second respectively. They collide and after the collision the first object moves at the velocity of 1.67 meter per second. Determine the velocity of the second object. ये भी नॉर्मल क्वेश्चन है, हमने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करे हैं, इसको भी कर देंगे। क्या बोला गया है, दो ऑब्जेक्ट्स हैं जिनके मासेस थे 100 ग्राम और 200 ग्राम। सबसे पहले तो ग्राम को ही कन्वर्ट कर लो केजी में, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा पॉइंट वन के जी और यहाँ आ जाएगा पॉइंट टू के जी। तो दो ऑब्जेक्ट्स थे अलग-अलग मासेस के, अलग-अलग वेलोसिटीज़ के साथ क्या कर रहे थे, मूव कर रहे थे। फिर क्या हुआ, दोनों में हो गया कोलिजन। कोलिजन के बाद में बोला गया है एक ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी दी गई है कि वो कोलिजन के बाद में 1.67 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से चलने लगा था। दूसरे ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी पूछी कि भाई दूसरे ऑब्जेक्ट की कोलिजन के बाद में वेलोसिटी क्या होगी। तो हमारा मेथड क्या है, मेथड हमारा वही है। हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इनिशियल मोमेंटम निकालेंगे, total initial momentum that is addition of sum of momentum of first object and the momentum of second object. फिर उसको इक्वेट कर देंगे किसके साथ, टोटल फाइनल मोमेंटम के साथ। तो चलो निकाल लेते हैं। सबसे पहले फर्स्ट ऑब्जेक्ट का मोमेंटम निकालते हैं बिफोर कोलिजन। क्या है, मास हमने निकाल ही लिया था पॉइंट वन इंटू किस वेलोसिटी के साथ पहला वाला मूव करा था, टू मीटर पर सेकेंड के साथ। तो हमारा जो पहला जो ऑब्जेक्ट है उसका इनिशियल मोमेंटम क्या आया है, यानी कि बिफोर कोलिजन मोमेंटम क्या था, point two K G metre per second. अब इसके बाद में सेकेंड ऑब्जेक्ट का इनिशियल मोमेंटम निकालते हैं, यानी कि मोमेंटम बिफोर कोलिजन, उसका मास कितना था पॉइंट टू के जी और वो किस वेलोसिटी के साथ जा रहा था, वन मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी के साथ जा रहा था। तो हमने क्या किया, सिंपली मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी, वही फॉर्मूला लगा दिया और हमें सेकेंड ऑब्जेक्ट का भी इनिशियल मोमेंटम निकल गया कितना, point two K G metre per second. इतना क्लियर है, आई होप इसमें कोई डाउट नहीं होगा, हम ऑलरेडी कई सारे क्वेश्चन इस पर सॉल्व कर चुके हैं। चलो अब टोटल हमें कौन सा मोमेंटम निकालना है, ये हो जाएगा टोटल इनिशियल मोमेंटम। कितना आया, पॉइंट टू प्लस पॉइंट टू, ये कितना हो जाएगा पॉइंट फोर के जी मीटर पर सेकेंड। ये क्या है, टोटल इनिशियल मोमेंटम। अब हमें टोटल फाइनल मोमेंटम निकालना है, यानी कि मोमेंटम आफ्टर कोलिजन। तो हम कैसे निकालेंगे, फर्स्ट ऑब्जेक्ट का मास तो उतना ही रहेगा पॉइंट वन के जी कोलिजन के बाद भी वेलोसिटी चेंज हो जाएगी। वेलोसिटी कितनी दी गई है कोलिजन के बाद में, one point six seven metre per second. Simply put, put कर दो फॉर्मूले में, P is equals to M into V, कितना आ जाएगा point one six seven K G metre per second. फिर दूसरा जो ऑब्जेक्ट है उसका मास कितना दिया गया है, कोलिजन के बाद भी पॉइंट टू के जी ही रहेगा, उसकी वेलोसिटी ही हमसे पूछी गई है। तो हम क्या करेंगे, फॉर्मूला यही वाला लगा देंगे, point two into V. V क्या है, वी हमने वेलोसिटी अज्यूम करी कि वी वेलोसिटी होगी उस ऑब्जेक्ट की आफ्टर कोलिजन। अब हम क्या करेंगे, टोटल मोमेंटम आफ्टर कोलिजन यानी कि टोटल फाइनल मोमेंटम कितना आया, point one six seven plus point two V. इतना क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या हुआ, अब हम क्या करेंगे, law of conservation of momentum निकालेंगे, इनिशियल और फाइनल मोमेंटम को इक्वेट कर देंगे, टोटल इनिशियल और फाइनल मोमेंटम। इनिशियल मोमेंटम क्या आया था टोटल पॉइंट फोर, फाइनल कितना आया था point one six seven plus point two V, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पे हम लिख देंगे पॉइंट टू वी और पॉइंट फोर में से पॉइंट वन सिक्स सेवन कर देंगे माइनस, यानी कि इस पॉइंट वन सिक्स सेवन को हम ले जाएंगे एल एच एस में, माइनस कर देंगे क्योंकि एल एच एस में जा रहे हैं हम आर एच एस से, तो साइन जो है ना नेगेटिव हो जाएगा। कितना आंसर आएगा पॉइंट टू थ्री थ्री। अब v की वैल्यू निकालने के लिए पॉइंट टू थ्री थ्री के नीचे हम उसको डिवाइड कर देंगे पॉइंट टू के साथ, तो हमारी वेलोसिटी निकल जाएगी सेकेंड ऑब्जेक्ट की after collision point one sorry one point one six five metre per second. क्या यहाँ पे नेगेटिव साइन है? नहीं है। कौन सा साइन है? पॉजिटिव साइन है। पॉजिटिव साइन क्या बताता है हमको? पॉजिटिव साइन बताता है कि कोलिजन के बाद भी जो डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में एक ऑब्जेक्ट कोलिजन के पहले मूव कर रहा था, तो कोलिजन के बाद भी वो उसी वेलोसिटी के साथ, वो उसी डायरेक्शन में चेंज्ड वेलोसिटी के साथ मूव करेगा, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव साइन है तो पॉजिटिव साइन हमें यही बताता है। जब हम गन वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिसमें कि हमें recoil velocity of gun calculate करनी होती है, तो हमेशा हमारी वेलोसिटी नेगेटिव आती है। क्यों? क्योंकि गन बुलेट को फायर करने के बाद पीछे जाती है, लेकिन यहाँ पे वेलोसिटी पॉजिटिव आई है। इसका मतलब क्या कि सपोज ये जो दो ऑब्जेक्ट्स थे, ऑब्जेक्ट वन ऑब्जेक्ट टू, ठीक है, ये जा रहा था, अ, टू मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से, ये जा रहा था वन मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से। क्या हुआ, दोनों में हो गया क्या, कोलिजन, दोनों में हो गया कोलिजन, ये हो गया, दोनों आपस में टकरा गए। टकराने के बाद क्या हुआ, टकराने के बाद जो ऑब्जेक्ट वन है वो 1.167 जो भी वेलोसिटी थी उससे मूव करने लगा, और ये जो दूसरा ऑब्जेक्ट है, ठीक है, वो अब किस वेलोसिटी से मूव करेगा? वेलोसिटी हम बोलते हैं कि अच्छा ये वाली वेलोसिटी से मूव करेगा, लेकिन डायरेक्शन क्या होगी? डायरेक्शन यहाँ पे मैंने जगह नहीं थी तो इसलिए मैंने ऊपर कर दिया, बाकी डायरेक्शन क्या रहेगी उसकी, इसी डायरेक्शन में मूव करेगा। पॉजिटिव साइन हमें यही बताता है वेलोसिटी का। इतना आपको क्लियर है? आई होप ये क्वेश्चंस आपको हो गए होंगे क्लियर। तो अब इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कुछ और NCERT न्यूमेरिकल्स की। अब एक नज़र उन कोर्सेज और उन सिलेबस पे क्लास फोर्थ टू क्लास ट्वेल्थ जिनका कंटेंट है रेडी, वीडियोस हैं आप तक अवेलेबल, तो जाइए उन्हें देखिए, अपनी लर्निंग कंटिन्यू रखिए Magnet Brains के साथ। Thank you for watching.